नमस्कार। तो हमने चैप्टर पढ़ा था मेंसुरेशन। मेंसुरेशन के अंदर हमने पेरीमीटर और एरिया ये दोनों देखे थे, लेकिन उसमें हमने फिगर्स देखे थे, रेक्टेंगल हो, स्क्वायर हो, ट्रायंगल हो, पैरेललोग्राम हो, इनके एरियाज निकालने देखे थे, है ना। अब हम आते हैं Area Related To Circle. अब circle के अंदर circle सबसे पहले होता क्या है? Circle is the locus of a point which moves in such a way that its distance from a fixed point is constant. तो ऐसा पॉइंट का पाथ जो कि इस तरह से मूव कर रहा है कि उसका एक फिक्स्ड पॉइंट के साथ में डिस्टेंस सेम रहे, वो फिक्स्ड पॉइंट को क्या बोलते हैं? सेंटर। और जो कांस्टेंट डिस्टेंस होता है उसको बोलते हैं हम रेडियस। तो अब हम आते हैं Area Related To Circle के ऊपर बेस्ड। सबसे पहले हम फॉर्मूले देखेंगे, फिर उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस देखेंगे। तो सबसे पहले हम Circumference, हालांकि आपने Circumference का फॉर्मूला देखा है, लेकिन ये Circumference का फॉर्मूला आता कहां से है? ये Circumference का फॉर्मूला आता है एक्चुअली एक थ्योरम होती है कि circumference always bears a constant ratio with diameter. तो ये एक थ्योरम है जहां से हमारे पास में ये Circumference का फॉर्मूला आता है। अब Circumference के पहले पाई क्या होता है? तो एक्चुअली ये जो कांस्टेंट रेशियो है this is pi. तो definition of pi is in a circle this circumference always bears a constant ratio. तो ये जो कांस्टेंट Ratio with diameter. तो यहां पे circumference और डायमीटर का जो रेशियो होगा वो कांस्टेंट होता है और वो कांस्टेंट पाई कहलाता है। So this constant ratio is called pi. तो आपको ये ध्यान रखना है पाई क्या है। पाई किसी भी circle, चाहे आप छोटा circle बनाओ, बड़ा बनाओ या बहुत बड़ा बनाओ, उसमें अगर circumference को हमने मेजर किया और डायमीटर को मेजर किया, circumference को डायमीटर से डिवाइड करोगे तो चाहे छोटा circle हो बड़ा circle हो, वो कांस्टेंट आएगा रेशियो, तो वो पाई कहलाता है। And pi is irrational number, ये ध्यान रखिए आप, है ना। हमको कभी भी ये कंफ्यूज नहीं होना है कि ये circumference अपॉन डायमीटर है, मतलब P upon Q वाले फॉर्म में है और P upon Q वाला फॉर्म तो रैशनल होता है, ऐसा माइंड में आ, ये चीज आती है। लेकिन जो लेंथ होती है, हमने नंबर लाइन में भी देखा है, नंबर लाइन में हर रैशनल नंबर के लिए हमारे पास एक पॉइंट है, हर इरेशनल नंबर के लिए भी पॉइंट है। जैसा आपने देखा है रूट टू, रूट थ्री, इनको कैसे रिप्रेजेंट करना नंबर लाइन में। तो जहां लेंथ हुई तो length may correspond to some rational number or it may correspond to some irrational number also. तो यहां पे ये हो सकता है कि circumference इरेशनल हो या डायमीटर इरेशनल हो या दोनों ही इरेशनल हो, तब ये नंबर पाई, ये इरेशनल नंबर आएगा। ठीक है, तो circumference upon diameter is equal to pi, diameter को इधर मल्टीप्लाई कर दो तो circumference is equal to pi into diameter, और डायमीटर क्या होता है, टू टाइम्स रेडियस होता है तो टू are होता है, या two into radius, so circumference will become two pi r. तो perimeter of circle mean this is called circumference and circumference is equal to two pi r. ठीक है, चलिए आगे चलें। अब एरिया ऑफ circle देखें। एरिया ऑफ circle आपने नाइन्थ क्लास में भी एरिया ऑफ circle या एट्थ क्लास में भी किया हुआ है कि ये पाई आर स्क्वायर होता है। अब पाई आर स्क्वायर कैसे होता है एरिया ऑफ circle? देखिए, अगर हम ये circle है, इस circle को अगर हम ऐसे लाइन ड्रॉ करें, डायमीटर ड्रॉ करें, तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। फिर अगर इसको हम ऐसा डायमीटर और ड्रॉ कर दें तो चार पार्ट्स में डिवाइड हो गया। फिर इसको ऐसे और दो ड्रॉ कर दें तो ये आठ पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। आठ पार्ट्स से भी अगर हम इसको हर उसको फिर से इस तरह से डिवाइड कर दें, फिर यहाँ पे भी इसको बीच में से ये डायमीटर बना दें, इधर भी हम डायमीटर बना दें, इधर भी ये डायमीटर बना दें। और इसके बाद में अगर हम अल्टरनेट जो ये सेक्टर्स बने हैं इनको अल्टरनेट रेड और वाइट करते हैं। अगर इस तरह से इसको रेड और ब्लैक और वाइट अगर हम कर दें, ऐसे इसको ब्लैक एंड वाइट कर दिया, और फिर हम क्या करें, इनको कैंची से ऐसे ऐसे काट लें। जब कैंची से काटेंगे तो देखिए इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ तो इसमें ब्लैक वाले पार्ट्स होंगे और आठ वाइट वाले पार्ट्स होंगे। इनको हम क्या करें, इनको काट के और ये ब्लैक वाला पार्ट इस तरह का यहाँ से ऐसे इसको हम अरेंज कर दें, ब्लैक फिर वाइट। तो ये जो वाइट वाले पार्ट्स हैं यहाँ पे इस तरह से अरेंज होंगे और ब्लैक वाले को ये वाला ब्लैक वाला पार्ट काट के इधर रख दिया, दूसरे वाले को इधर रख दिया, ठीक है, और वाइट वालों को इनके बीच बीच में। तो इस तरह से जब हम इनको अरेंज करेंगे, ऐसे जब अरेंज करेंगे तो क्या होगा, ये एक रेक्टेंगल जैसे उसके अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। पाँच छः सात और ये आठ, और इस तरह से इनको ऐसे ऐसे अरेंज कर दें।
ठीक है, तो ये अप्रोक्सीमेटली ये एक रेक्टेंगल बन जाएगा, ये अप्रोक्सीमेटली ऐसे यहां पे भी। ठीक है, अगर हम सोलह पार्ट की जगह इसके बत्तीस पार्ट कर दें तो और एक्यूरेटली ये रेक्टेंगल जैसा दिखने लगेगा। बत्तीस की जगह चौसठ पार्ट कर दें इसके और छोटे छोटे पार्ट, तो और उसके बाद में जब इसको अरेंज करेंगे बड़े पार्ट्स में ये उतना रेक्टेंगल जैसा नहीं दिखेगा जितने इसके और छोटे पार्ट्स करते हैं। तो चौसठ अगर करें, फिर इसको और डबल कर दो, और फिर उसके बाद जब ऐसा अरेंज करेंगे तो हम देखेंगे कि ये circle पूरा कट के और रेक्टेंगल के फॉर्म में आ गया, और पट्टियां काट काट के यहाँ पे अरेंज की है। इसका मतलब इसका पूरा एरिया ये रेक्टेंगल के एरिया के अंदर कन्वर्ट हो गया। ठीक, अच्छा, अगर हम यहां पे देखें ये पूरा circumference, इसका circumference अभी हमने देखा टू पाई are, तो इसका अगर आधा कर दें, मतलब सिर्फ ये ब्लैक ब्लैक पार्ट देखें या वाइट वाइट पार्ट देखें, तो ये ब्लैक ब्लैक वाला पार्ट कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा circumference का। ऐसे ही वाइट वाला पार्ट इधर है वो भी आधा हो जाएगा। Means this will become two pi r का आधा मतलब पाई आर हो गया। ऐसे ही यहाँ पे भी ये पाई आर हो गया वाइट वाइट पार्ट, ठीक है, और ये रेडियस जो था वो रेडियस यहाँ पे आ गया। तो अब देखिए area of this circle will be equal to area of this rectangle. लेकिन एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। लेंथ है पाई आर और ब्रेड्थ है आर। तो ये देखिए लेंथ इनटू ब्रेड्थ है ना, area of circle is equal to, इसको पूरे को काट के इधर बिछा दिया तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल के बराबर ये हो गया लेंथ इनटू ब्रेड्थ। लेंथ है पाई आर और ब्रेड्थ है r, therefore this becomes equal to pi r square. So this is the proof of the formula that area of circle is pi r square. Okay, अब हम इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस भी कर सकते हैं। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं।
The radii of two circles, दो circle का रेडियस दिया हुआ है, एक का नाइनटीन और दूसरे का nine centimetre. Find the radius of the circle which has circumference is equal to, so circumference is equal to sum of the circumference of the two circles. So this question we have to do. So in solution, यहाँ पे radii of two circles, तो दो circles हैं, उनके अलग अलग रेडियस दिए हुए हैं। तो रेडियस अगर पहले वाले का R one is equal to nineteen centimetre और R two is equal to nine centimetre, तो इसका circumference हो जाएगा C one will be equal to two pi R one, means this will be two into pi into nineteen, means this will be equal to thirty-eight pi centimeter. ये इसका circumference हो गया और दूसरा C two will be equal to two pi R two दूसरे circle के लिए। So this is two into pi into R two, this is given nine, so this is eighteen pi centimeter. ठीक है, अब इन दोनों के circumference के बराबर बड़े वाले circle का रेडियस वो circumference है, है ना। तो अगर बड़े circle का रेडियस हम आर मान लें, so let radius of big circle is equal to r. Therefore, circumference of big circle means two pi r, ये बड़े circle का रेडियस, सॉरी not radius, बड़े circle का circumference is equal to sum of the circumferences of other circles. Mean this is two pi r one plus two pi r two, right? So two pi r is equal to two pi r one means this is thirty-eight pi plus eighteen pi.
Means two pi r is equal to two pi r is equal to, this will become fifty-six pi, fifty-six pi, right? अब पाई से pi cancel, r will be equal to fifty-six upon two, means this will be twenty-eight centimeter. तो यहां से हम रेडियस निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखें। The radii of two circles are eight centimeter and six centimeter respectively. Find the radius of the circle having, अब देखिए यहाँ पे area equal to sum of the areas of two circles. पिछले क्वेश्चन के अंदर circumference sum of the circumferences of two circles था, इसमें एक बड़े circle का एरिया वो छोटे circles के एरिया के सम के बराबर दिया हुआ है। तो अगर यहां पे इन सॉल्यूशन are one दिया हुआ है eight centimetre, R two is equal to six centimetre और let radius of big circle this is equal to r। तो यहां दिया हुआ है area, area of big circle means two pi r, sorry, this will be uh, equal to sum of areas of two circles, two circles. So area of big circle will be pi r square is equal to sum of the areas of these two circles. तो पहले वाले का हो जाएगा pi r one square plus pi r two square, ठीक है। इसमें से हम पाई कॉमन ले सकते हैं, तो pi r square is equal to pi is common, r one square plus r two square.
ये पाई से ये पाई कैंसिल, तो r square is equal to r one square means eight का स्क्वायर और प्लस सिक्स का square means this is eight का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर प्लस सिक्स का square thirty six means this is equal to hundred. So r square is equal to hundred means this is ten square. So r will be equal to ten centimeter. ठीक है, तो this will be the radius of the bigger circle, right? चलिए आगे देखें। The wheels of a car of diameter eighty centimeter each. How many complete revolutions does each wheel make in ten centimeter, uh, ten minutes when the car is traveling at a speed of sixty-six kilometer per hour? तो यहाँ पे हमारे को नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस पूछे हुए हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस, जबकि छियासठ के हिसाब से छियासठ किलोमीटर पर आवर के हिसाब से इसकी स्पीड दी हुई है, है ना। तो सबसे पहले हम जो जो चीजें दी हुई है उसको लिख लें। In solution, see what these things are given. Diameter, diameter D is equal to eighty centimeter. Therefore, radius R will be equal to forty centimeter. हमको नंबर ऑफ कंप्लीट रिवॉल्यूशंस पूछे हुए हैं, टाइम दिया है दस मिनट और स्पीड दी हुई है, तो speed is equal to sixty six kilometre per hour. हम इसको कन्वर्ट करेंगे क्योंकि हमको दस मिनट में चाहिए, है ना, तो हम इसको किलोमीटर को सेंटीमीटर पर मिनट के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए, this is equal to sixty six into kilometre को मीटर में कन्वर्ट करना है तो एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं, वन थाउजेंड मीटर्स, है ना। और मीटर को भी क्योंकि ये सेंटीमीटर में दिया हुआ है तो हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लें। तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो ये इंटू सेंटीमीटर, ठीक है। पर आवर मतलब अपॉन में एक घंटा, लेकिन एक घंटा नहीं, हमारे को मिनट्स में चाहिए। एक घंटे में होते हैं sixty minutes, so sixty minutes ये कन्वर्ट हो गया स्पीड जो है सेंटीमीटर पर मिनट के अंदर, ठीक है। टाइम हमको दिया हुआ है टेन मिनट्स और कितने कंप्लीट रिवॉल्यूशंस होंगे ये हमें पूछा हुआ है, है ना। तो हम सपोज करें let number of revolutions number of revolutions is equal to n और टाइम दिया हुआ है, time is equal to ten minutes, okay. अब एक रिवॉल्यूशन के अंदर अगर पहिया एक बार घूमे तो वो डिस्टेंस कितना कवर करेगा, जितना उसका circumference है, है ना। तो distance covered in one revolution is equal to, this is two pi r, two pi r means this is two into twenty-two by seven into radius as here forty, इतने सेंटीमीटर, ठीक है, एक रिवॉल्यूशन के अंदर। So therefore distance covered in n revolutions will be, इसको n से मल्टीप्लाई कर दो, means two into twenty-two into forty upon seven into n, ये हो गया डिस्टेंस। अब हमको मालूम है distance is equal to speed upon time, speed is equal to distance upon time, है ना। तो Speed is equal to distance upon time. Speed ये है sixty six into one thousand into hundred upon sixty, ये मिनट के अंदर है, है ना। और यहां पे this is equal to distance covered, this is two into twenty-two into forty upon, oh this is uh, upon seven, not upon seven and into n. So upon seven into n. ये distance है और upon time, time is upon, this is ten minutes, right? So here अब ये देखिए, ये ten, ये seven जो है नीचे आ जाएगा। यहाँ पे twenty-two से इसको three times cancel कर सकते हैं, ये इसको कैंसिल कर देगा, three इसको कैंसिल कर देगा टू टाइम्स, ये ज़ीरो इस ज़ीरो को कैंसिल कर देगा, ठीक है। और ये सेवन या इससे हम इसको कैंसिल कर दें फाइव टाइम्स, और ये सेवन इधर आ जाए, या इस टू से और ये फोर से ये भी कैंसिल हो सकता है। तो ये फोर से वन थाउजेंड ये टू फिफ्टी टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, और ये टू से ये वन ट्वेंटी फाइव टाइम्स cancel हो जाएगा, और n will be equal to ये सेवन इधर आ गया, so this will be one twenty-five into seven is equal to n, means n will be equal to, this will be thirty-five, three बचा, twelve और three seventeen, one बचा, तो eight seventy-five so revolutions वो दस मिनट के अंदर कर लेगा, ठीक है। Okay, come to next.
अब देखिए, हम आते हैं area of sector and segment. Sector क्या होता है और सेगमेंट क्या होता है। सेक्टर, अगर ये circle है, इसमें दो रेडियाई अगर हम ड्रॉ कर दें तो ये ए ओ बी पी, ये पूरा जो पार्ट है circle का, इसको सेक्टर बोलते हैं। और अगर ये आर्क और ये कॉर्ड, इनके बीच का जो पार्ट होगा उसको सेगमेंट बोलते हैं। ठीक है, तो एरिया ऑफ सेक्टर क्या होगा? Area of sector this will be pi r square into theta upon three sixty. और लेंथ ऑफ आर्क क्या होगा? Two pi r into theta upon three sixty degree.